Diabetes, शुगर की बीमारी को जानें, पहचानें और करें सही वक्त पर इलाज। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं लक्ष्मी यादव, आपकी अपनी डाइटिशियन कम फ्रेंड, और आज हम देश का बहत्तरवां स्वतंत्रता दिवस मना रहे हैं। आप सभी को स्वतंत्रता दिवस की हार्दिक हार्दिक बधाई। दोस्तों, मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब तो आप करते ही हैं, तो प्लीज़ इसे शेयर ज़रूर कीजिएगा ताकि लोगों तक इसकी जानकारी पहुंच सके। दोस्तों, भारत दुनिया की डायबिटीज़ कैपिटल बनता जा रहा है। जी हाँ, आज के दिन में हर पांचवा इंसान शुगर की बीमारी से परेशान है। यह इतनी खतरनाक बीमारी है कि इसकी वजह से हार्ट अटैक, ब्लाइंडनेस, स्ट्रोक और किडनी फेलियर जैसी तकलीफ़ भी हो सकती है। इसके बावजूद भारत में इस बीमारी को लेकर अवेयरनेस नहीं है। लोग बहुत कम जानते हैं इसके बारे में और जब तक जानते हैं तब तक ये बीमारी बहुत बढ़ चुकी होती है। तो चलिए आज देखते हैं कि डायबिटीज़ के कौन-कौन से लक्षण हैं, क्या कारण हैं, और इसी वीडियो को आगे बढ़ाते हुए हम देखेंगे कि हम कैसे डायबिटीज़ को कंट्रोल कर सकते हैं अपनी डाइट के माध्यम से, अपने आहार के माध्यम से। दोस्तों, डायबिटीज़ एक बीमारी है जिसमें रोगी के शरीर में ब्लड में ग्लूकोज़ की मात्रा बढ़ जाती है, ब्लड शुगर लेवल बढ़ जाता है और ऐसा दो कारणों से हो सकता है। पहला, आपका शरीर बीटा सेल जो है वो प्रॉपर काम नहीं कर रहे हैं और इंसुलिन पैदा ही नहीं हो रहा है, और दूसरा, आपके शरीर के बीटा सेल्स खराब होते जा रहे हैं, क्षतिग्रस्त होते जा रहे हैं और इंसुलिन पर रिएक्ट नहीं कर पा रहे हैं। तो दोस्तों, आइए देखते हैं डायबिटीज़ के प्रकार। डायबिटीज़ दो प्रकार का होता है। टाइप वन डायबिटीज़, इसमें इंसुलिन बनना बंद हो जाता है और मरीज़ को, पेशेंट को इंजेक्शन के द्वारा इंसुलिन देना पड़ता है। टाइप टू डायबिटीज़, इसमें बॉडी में इंसुलिन तो बनता है पर हमारी सेल्स उस पर प्रतिक्रिया नहीं कर पाती। ज़्यादातर लोगों को टाइप टू डायबिटीज़ ज़्यादा होता है। चलिए दोस्तों, देखते हैं डायबिटीज़ के लक्षण। सबसे पहला है थकान और अधिक भूख लगना। दोस्तों, जब आपके शरीर में पर्याप्त मात्रा में इंसुलिन नहीं बनता और या अगर बनता भी है तो आपके सेल्स उसको रेसिस्ट करते हैं, तो ग्लूकोज सेल्स में प्रवेश नहीं कर पाता है और आपके अंदर ऊर्जा नहीं रहती, जिसकी वजह से आपको भूख ज़्यादा लगती है और बार-बार लगती है और आप थका थका सा महसूस करने लगते हैं। दूसरा लक्षण है पेशाब ज़्यादा आना और प्यास ज़्यादा लगना। दोस्तों, जब आपके ब्लड में शुगर का लेवल नॉर्मल से ज़्यादा हो जाता है तो बॉडी यूरिन के माध्यम से, पेशाब के माध्यम से एक्सेस शुगर को शरीर से बाहर निकालने की कोशिश करती है और इस वजह से आपको बार-बार पेशाब लगती है। ऐसे पेशेंट बार-बार पेशाब जाते हैं और क्योंकि शरीर में पानी कम हो जाता है इसलिए आपको बार-बार प्यास लगती है।
तीसरा रीज़न है दोस्तों खुजली होना। अगर पेशेंट को बार बार खुजली हो रही है तो उसे डायबिटीज़ हो सकती है, क्योंकि डायबिटिक पर्सन बार बार पेशाब के लिए जाता है और पेशाब बॉडी में मौजूद फ्लूइड्स को, तरल पदार्थों को यूज़ कर लेती है, जिसकी वजह से मॉइस्चर कम हो जाता है शरीर के अंदर और स्किन ड्राई हो जाती है और खुजली होने लगती है पेशेंट को। धुंधली दृष्टि, चौथा रीज़न है धुंधला दिखाई देना। अगर किसी को ज़्यादा धुंधला दिखाई दे रहा है तो भी उसे डायबिटीज़ हो सकती है। लेंस में मौजूद फ्लूइड पुल हो जाते हैं और लेंस का शेप बिगड़ जाता है, जिसकी वजह से पेशेंट को धुंधला दिखाई देने लगता है। पांचवा रीज़न है अचानक से वज़न कम होना। अगर आपका वज़न एकाएक कम हो रहा है तो ये भी डायबिटीज़ का ही एक सिम्टम है। ये ज़्यादातर टाइप वन डायबिटीज़ में होता है, लेकिन कभी-कभी ये टाइप टू में भी देखने को मिलता है। इन्फेक्शन का होना, जी हाँ, फंगल इन्फेक्शन का होना। ग्लूकोज की मात्रा शरीर में अधिक होने से ईस्ट को फलने फूलने का मौका मिलता है और ईस्ट इन्फेक्शन होने का खतरा डायबिटिक पेशेंट में ज़्यादा रहता है। ये इन्फेक्शन आप आपकी उंगलियों के बीच में देख सकते हैं, स्तन के नीचे देख सकते हैं। अगर ऐसे कोई भी लक्षण आपको दिखते हैं, इसका मतलब आपको डायबिटीज़ होने का खतरा है। सातवां सिम्टम है दोस्तों घाव का देरी से भरना। अगर आपको कोई चोट लगी है और उसमें सामान्य टाइम जो चोट को भरने में लगता है उससे ज़्यादा समय तक वो घाव रह जाता है तो आपको डायबिटीज़ हो सकता है। डायबिटिक पेशेंट में ब्लड सर्कुलेशन प्रॉपर नहीं होता, जिसकी वजह से घाव के पास न्यूट्रिएंट्स और ऑक्सीजन प्रॉपर नहीं पहुंच पाता और घाव को भरने में समय लगता है। हाथ पैरों में झुनझुनी होना, ये है आठवां लक्षण। जी हाँ दोस्तों, अगर आपने लंबे समय तक डायबिटीज़ को कंट्रोल नहीं किया है तो आपकी नर्व्स डैमेज हो सकती हैं, जिसे डायबिटिक न्यूरोपैथी कहते हैं। नसों के माध्यम से ही पैर हाथ में चलने और उठने का सिग्नल जाता है और अगर नसों को नुकसान पहुंच जाएगा तो सिग्नल ठीक से नहीं पहुंचेगा और पैर हाथों में झुनझुनी महसूस होगी। दोस्तों नौवां रीज़न है, नौवां सिम्टम है मसूड़ों में घाव या सूजन का होना। दोस्तों डायबिटीज़ की वजह से रोगाणुओं से, बैक्टीरिया से लड़ने की क्षमता शरीर की कम हो जाती है। इसके कारण मसूड़ों और दांतों में जकड़ने वाली या हड्डियों में इन्फेक्शन का खतरा बढ़ जाता है। दांत ढीले पड़ सकते हैं और आपके मसूड़ों में घाव या सूजन भी हो सकता है। चलिए दोस्तों देखते हैं शुगर की जांच के बारे में। शुगर की जांच कैसे होती है और कितने उसके पैसे लगते हैं। तो ये बेहद सस्ती होती है दोस्तों। आप फास्टिंग शुगर टेस्ट करा सकते हैं। आपको खाली पेट सुबह सुबह अपना ब्लड सैंपल देना होता है। उसके बाद आप घर आइए, फिर आपका खाना खाइए और खाने के दो से ढाई घंटे बाद पोस्ट मील ब्लड सैंपल दीजिए।
और ये जांच आपकी मात्र डेढ़ सौ या सौ रुपये में हो जाती है। दोस्तों, ये जांचें आपको हर तीन महीने में करा लेनी चाहिए ताकि आपको पता रहे कि आपका शरीर स्वस्थ है और आप इस बीमारी से पहले ही अपने आप को सावधान कर लें। दोस्तों, हम अगले वीडियो में देखेंगे कि शुगर की बीमारी में कैसा खाना खाना चाहिए और क्या नहीं खाना चाहिए। जी हाँ, आहार देखेंगे हम शुगर की इस बीमारी के लिए। और मेरे चैनल को लाइक करना, सब्सक्राइब करना और शेयर करना मत भूलिएगा। और आपका दिन शुभ और मंगलमय हो। दोस्तों, शुगर की ये बीमारी एक लाइफस्टाइल डिसीज़ है, इसे आप और हम ठीक कर सकते हैं। Bye bye.